सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी इस संसार में केमती वस्तूओं के होने की बावजुद भी एक वैक्ति के जीवन में मित्रता एक बहुत मुल्यवान रिस्ता होता है बुराए बड़ी हो या छोटी हमेशा विनास का कारण बनती है क्योंकि नाव में छेट छोटा हो या बड़ा नाव को डुबा ही देता है ऐसे वैक्ति को सम्हाल कर रखे जिसने आपको ये तीन भेट दिये हूँ समय और समरपन आज का पंचांग 17 सितंबर 2023 देन रवीवार भादर पदमास के शुक्लपक्च के द्वीत्या तिथी सुबा 11 बच कर 9 मिलट तक रहेगी इसके उपरान 3 तिथी प्रारम होचा आईगी हस्त नामक नक छेत्र सुबा 10 बच कर 2 मिलट तक रहेगी इसके उपरान 4 नामक नक छेत्र प्रारम होचा आईगी आज कर आहू काल अर्थाद दिन का सबसे असुबसम में सम चार बच कर 45 मिलट सी, 6 बच कर 18 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुबसम में सुबह 11 बचकर 49 मिलट सी 12 बचकर 38 मिलट तक रहेगा आचेंद्रमा कन्या राशी पर रातर 11 बचकर 7 मिलट तक रहेगी इसके उपरान तुला राशी पर संचार करेगी और आज शुर्य सिहरासी पर दुपहर 1 बचकर 34 मिलट तक रहेगी इसके उपरान कन्या राशी में रवीवर, अपने सब विचारों को एक साथ रख कर सोची, इससे जो निशकर्ष निकलीगा, उसे आपको इस्थिती से निपटनी में काफी मदद मिलीगी, अपने आपको उन चीजों में नाफस नी दी, जिन में आप विश्वास नहीं रखती, इन्हें छोड़ कर आगे बढ प्यास रहीगा, और काफी हद तक सफलता भी मिलीगी, किसी सम्मंधिय अमित्र का सहयोगा आपकी हिम्मत को बढ़ाईगा, विध्यार्थियों की विदेश ये शम्मंधित कोई समश्य हल होनी की शंभावना भी है, अपनी मर्जी के नुसार जीवन में बदलाव करना आपक को केवल भवनात्मक रूप से खुद में बदलाव करने के आवशकता है, अचाना कोई बड़ी खरितदारी करने से बचना होगा, लक्ष की और बढ़ने के लिए धीरे-धीरे खुद में बदलाव करी, बड़ी जिम्मेदारी को स्विकार करके पस्तावा ना हो इस बात का दिहार रखना होगा, मार्केट पर दिहान देने से कांग को आगे बढ़ाना संभव होगा, रिलेशन्सिप सम्मंधे जिन बातों में आप खुद को नकरात्मक मानती हैं, उन्हें बदलने के प्रयतन करें, पुरानी तकलीव को ठीक करने के लिए शरीर को डिटॉक्स करना ह शौधानिया, आपकी लापरवाही और आलस की वजए से किसी मत्र या सम्मंधी का नुक्षान होने की आशंका है, अपने सम्मंधों को मजबूत बना कर रखनी की जोरत है, दुशों के मामलों में ज़्यादा उलचनी की बज़ए अपने कार्यों में ही धिहान दे, बात करत है, सिर्फ आपको अपनी उपस्थिती के प्रती सचेत रहना होगा, कदम सम्हल सम्हल कर रखें और अपने मित्रों से सलाह लेनी में ना हिचकी जाएं, आपको बहुत सारे विकल पर नचर आएंगे पर जल्दबाजी में, निवेश करने से बची, आपका सांस्वभाव सब आपको आपकी और आकरशित करता है, आपके चरित्र पर हलकी से पहली अपनी और आकरशित करती है, बस आप ऐसे ही रहें, बात करती हैं करियर की, हाला कि आप इमंदार और महनती हैं, सफलता आपकी पहुँच से दूर रह सकती है, कुछ मामूली गतिवीधियां आपको पर दोस्तों के साथ आराम करने के लिए काफी ठीक रहेगा। यदि शंभव हो तो आप एक दिन का उकास भी ले सकते हैं। बात करते हैं सेहत की। आज ठन जुखां वाइरल संक्रमड और दूसरे तरह के सभी संक्रमडों से शोधानी पूर्वक। आप पिछले कोश समय से प्रदूर्शित वातावरन में काम कर रहे हैं। और इसके दुश्प्रभ होब आप सामने आएंगे। संक्रमडों से बचने के लिए वैकल्पिक उपाय और घर के नुस्के अजमाएंगे। उनसे ज्यादा लाब मिलने की भी शंभावना है वाज जीवन शैली में बदलाव भी लाबकारे शिद्ध होगा। आज का उपाय आज आज आप इस नान ध्यान के बाद विधी विधान से शुरेदेव की पूछा करी। इसके पशाच जवरत मन को गूड, दूद और चावल का दान करी। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमें इसस सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहे। आपका दे शुग हूँ।